राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको अधिक मास की अमावस्या की puja vidhi बताने वाली हूँ। अमावस्या पर अधिक मास समाप्त हो जाएगा और फिर से सावन शुरू हो जाएगा। अगर आपने अभी तक अधिक मास में कुछ ना भी किया हो तभी भी आपके पास मौका है। आप अमावस्या पर दीपदान करके पूरे अधिक मास का पुण्यफल प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए, हमें इस तरह से आटे का दीपक तैयार कर लेना है। आप पाँच या पाँच से ज़्यादा जितना हो सके उतना दीपदान अमावस्या के दिन जरूर करें। आटे का दीपक बनाकर दीपदान करने से हमें अन्नदान और दीपदान दोनों का फल प्राप्त होता है। तो आप आटे का दीपक बनाकर दीपदान जरूर करें। दीपक पर हम हल्दी से तिलक कर लेंगे। इसके बाद ये देखिए, इस दिन दान का विशेष महत्व होता है। अन्न का दान जरूर करें, खासकर चावलों का दान। कुछ दक्षिणा अवश्य रख ले। इसे देव अन्न भी कहा जाता है, इसलिए इसका दान जरूर करें। 16 अगस्त को सावन की अमावस्या है, अधिक मास का विराम दिवस है। दूसरे दिन वापस सावन का संयोग रहेगा। उस दिन एक कनेर का फूल, दो लोटा जल बाबा भोलेनाथ को अवश्य समर्पित करें। जिस दिन अधिक मास विराम होगा, वापस सावन चालू होगा, उस दिन 33 कोटि देवता, यज्ञ, गंधर्व देवता, पितर सब उस दिन संपदा लुटाते हैं, धन वैभव लुटाते हैं। उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का फूल शंकर भगवान पे चढ़ जाता है तो जिंदगी का सारा भंडार बाबा भोलेनाथ भर देते हैं। तो उस दिन कनेर का फूल बाबा भोलेनाथ पर अवश्य समर्पित करें। अमावस्या पर सफ़ेद चीज़ों का भोग लगाया जाता है, तो आप खीर बनाकर या दूध से बनी मिठाइयों का भोग लगाएं। अमावस्या तिथि पितरों को समर्पित होती है, तो उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए उनके निर्मित दीपदान जरूर करें। अब हमने जो दिए बनाए हैं उनको भोग अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम हाथ में थोड़े से जल लेकर मिनस लेंगे। दो बार ऊपर से घुमाकर जल को हाथ जोड़ लेंगे। जब भी दान करें तो मिनसे जरूर। इसके बाद सभी दिए जला लेंगे और भगवान की आरती करके एक एक दिए सभी जगह, तुलसी जी के पास, घर के मंदिर में, दहलीज पर, जो भी आपने देववृक्ष लगाया है उनके पास, पितरों के निर्मित सभी जगह दीपदान अमावस्या पर जरूर से करें। आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में दीपदान कर सकते हैं, जितना आपकी मर्जी हो, या फिर आप तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान भी कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।